हेलो एवरीवन, आज हम करेंगे क्लास फिफ्थ का ईवीएस का chapter number four mangoes round the year. So अभी जो है इसमें क्या है कि किस तरह से हम मैंगोज़ को पूरा साल रखते हैं, कौन सी चीज़ें कैसे ख़राब होती हैं, कैसे होता है, सो वो सब इसमें है। सो फर्स्ट देखो, wow Aman's lunch box has sweet puris. तो अमन के लंच बॉक्स में क्या है, पूरीज हैं। Hey today Neetu has bought potato sabzi brought. So Neetu क्या लेकर आई है, पोटैटो की सब्जी लेकर आई है। I have got bhindi. Oh Neetu I think your potato sabzi is spoiled. तो तभी जो है अमन क्या बोलता है कि नीतू मुझे लग रहा है तुम्हारी पोटैटो की सब्जी जो है ख़राब हो गई है। Don't eat that, how you may fall sick, here you take some bhindi. इसको मत खाना, खाओगे तो मे भी तुम बीमार हो जाओ क्योंकि वो ऑलरेडी ख़राब हो चुकी है। So how did Aman know that the potato sabzi has got spoiled. तो अमन को कैसे पता चला कि जो सब्जी है, पोटैटो की सब्जी है उनकी, वो जो है ख़राब हो चुकी है। तो ये चीज़ जो है उसे कैसे पता चली? तो आ, क्या हो सकता है कि उनको जो है उसके मीन्स उसके अंदर से जो एक स्मेल आती है वो स्मेल उस सब्जी में से आ रही होगी। सो मे बी उसकी वजह से अमन को उनका पता चल गया होगा। बैड स्मेल बोल सकते हो आप उसकी। नाउ नेक्स्ट है, have you ever seen some food that has got spoiled, how did you know that it was spoiled. तो आपने कभी जो है ऐसा सब्जी देखी है या खाना देखा जो ख़राब हो गया और आपको कैसे पता चला कि ये ख़राब है? सो मोस्टली है देखा ही होगा। तो मोस्टली उसमें से क्या होता है, एक बैड स्मेल आती है, उसके ऊपर ग्रीन कलर की एक फंगी टाइप का कुछ लग जाता है। Now Preeti told Neetu not to eat the potato sabzi, what would have happened if she had eaten it. अब प्रीति ने बोला था नीतू को कि इसे नहीं खाना है, अगर वो खाती तो क्या हो सकता था? तो क्या खाती तो क्या होता है, ये इन्होंने ऑलरेडी बताया था कि आप जो है बीमार हो सकते हो। नेक्स्ट है, look in your kitchen and write down names of food that can be spoiled in two to three days. पहले उनका नाम लिखना है जो दो तीन दिन में ख़राब हो जाते हैं, तो जैसे कि बॉइल्ड राइस, मिल्क, ब्रेड हो गया, करीज हो गए, ये सब चीज़ें। Okay, can be kept for a week. ऐसी कौन सी चीज़ें जिनको आप एक हफ्ते तक रख सकते हैं? So onion, potato, carrot, mostly सब्जी सब्जी जो होती है हमारी रो सब्जी, उनको हम रख सकते हैं, लेकिन जब उनको पका लेते हैं तो वो उन्हें हम नहीं रख सकते इतने टाइम तक। और would not spoil till one month. और कैसी उनसे ऐसी सब्जी है या ऐसी चीज़ है जो एक मंथ तक स्पॉइल नहीं होती है? तो कच्चे राइस जो होते हैं वो, अचार हो गया, घी हो गया, एंड ग्रेन्स जो भी आपका अनाज है वो। नाउ अब आपको आपकी फ्रेंड की लिस्ट देखनी है और अपनी लिस्ट देखनी है, देन डिस्कस करना है। Will your list be the same in all the season? क्या हर सीज़न में आपकी लिस्ट सेम रहेगी? जैसे अभी गर्मी का सीज़न है तो लिस्ट क्या सेम रहेगी विंटर सीज़न के? तो ये जो है चेंज हो सकती है।
Now why would sorry when food get spoiled in your house what do you do with it? जब आपके घर में जो है फ़ूड जो है ख़राब हो जाता है तो आप उसके साथ क्या कर सकते हैं? सो मोस्टली क्या करते हैं, उसको जो ट्रैश बिन होता है, मीन्स जो डस्टबिन होता है उसके अंदर डाल देते हैं, क्योंकि वो किसी के यूज़ का नहीं है, कोई भी खाएगा तो उससे क्या होगा, बीमार होगा। अब Busy return the bread. Busy ने ये जो है ब्रेड रिटर्न किया। अब देखो इसके ऊपर ये इस तरह के डॉट्स लगे हुए हैं, ठीक है ना। Aman's Busy went to the market to buy bread. अब वो ब्रेड लेने के लिए मार्केट में गए। The shop was very crowded, और शॉप में बहुत भीड़ थी। The shopkeeper picked up a packet of bread and gave it to the Busy. और शॉपकीपर ने एक ब्रेड का पैकेट उठाया, बीजी को दे दिया। She looked at it and return it immediately. उन्होंने उसको देखा और वापस दे दिया। Now look at the picture of the bread packet here and guess why Busy return it. अब ये पिक्चर हमने देखी थी तो इसको देख के हम बता सकते हैं कि उन्होंने इसे क्यों वापस किया होगा, क्योंकि इसकी जो है फंगस लग चुकी थी और इसकी अगर आप डेट भी चेक करेंगे तो मे बी वो भी एक्सपायर हो चुकी होगी, इसलिए बीजी ने उसे रिटर्न किया था। So how did she find that's the bread has got spoiled? तो बीजी को कैसे पता चला? सो, कैसे पता चला था कि ब्रेड के ऊपर स्पॉइल, उसके ऊपर जो है ब्लैक ब्लैक कलर के ये स्टेन्स लगे थे, इसकी वजह से उन्हें पता चला था। Now find out, look carefully at two and three packets of food item. What can we know from what is written on the packet? अब आप किसी भी फूड पैकेट को देखते हैं तो उसके अंदर क्या होता है, मैन्युफैक्चर डेट होता है, जैसे एम एफ जी करके लिखा होता है, तो इसका मीन्स है कि किस दिन वो फूड जो है पैक हुआ था। एंड then उसके बाद एक्सपायरी डेट होता है कि किस दिन जो है वो एक्सपायर हो जाएगा, कि इसके बाद आप इस फूड को नहीं खा सकते, स्पॉइल हो जाएगा। Then the ingredients होते हैं कि कौन कौन से इंग्रेडिएंट्स जो हैं उसमें उस चीज़ को बनाने के लिए यूज़ किए गए हैं। तो ये मोस्टली हर एक फूड आइटम पे लिखा होता है। When you buy anything from the market what do you look for an packet? तो आप एक पैकेट पे जो है क्या देखते हैं और क्या देखना चाहिए? मैन्युफैक्चर डेट और एक्सपायरी डेट, दोनों चीज़ें आपको उस पैकेट के ऊपर हमेशा देखनी चाहिए। Now how does food get spoiled? अब फूड जो है ख़राब कैसे हो जाता है? The whole class can do this experiment together. पूरी क्लास जो है ये एक्सपेरिमेंट कर सकते हैं। Take a piece of bread और roti, sprinkle a few drops of water on it. रोटी या कुछ भी लेंगे या उसके ऊपर इस तरह से पानी जो है आपको थोड़ा सा स्प्रिंकल करना है। And put it in a box, और एक बॉक्स में रखना है। क्लोज the box, box को बंद कर दिया। Now see the bread और roti every day until you find some changes on it. अब हर रोज जो है उसको खोल के देखना है और देखना है कि उसमें क्या क्या चेंजेस हैं। Make this table on a chart and put it up in the classroom. Fill up the chart every day after discussing the changes has been seen. तो उसके बाद आपको क्या करना है, हर रोज़ के चेंजेस यहाँ पर आपको लिखने हैं कि फर्स्ट डे में कैसा था, टच करने में स्मेल कैसी थी, आ, और हैंड लेंस वाला कैसे हुआ, then colour के साथ क्या चेंजेस हुआ या नहीं हुआ। तो ये सब चीज़ें आपको डे बाय डे इस एक्सपेरिमेंट से रिलेटेड यहाँ लिखनी है। Now find out the reason of these changes. अब इससे जो है रिलेटेड जो भी आपके रीज़न थे वो आपको यहाँ पर लिखने हैं। From where did the fungus come on bread, अब वो फंगस जो थी वो ब्रेड के ऊपर आई क्यों, तो ये सब चीज़ें आपको देखनी है। And different kind of food item spoil due to different reason. Some food spoil soon, कुछ जो है खाना जल्दी ख़राब हो जाता है, कोई सामान जो है ज़्यादा देर तक रहता है, तो सीज़न के अकॉर्डिंग उनकी एक लिस्ट आपको बनानी है। Now given below are some food item and some simple method by which they could be kept fresh for one to two days. Match the correct pair. अब मिल्क है, मिल्क को क्या कर सकते हैं आप, बॉईल कर सकते हैं। राइस को क्या कर सकते हैं आप, उनको जो बाउल में रखेंगे एंड उसको जो है पानी में रख सकते हैं। Now coriander, wrap it in a damp cloth and onion and garlic. Dry place पे उनको रखना बहुत ज़रूरी है। Now summer heat, Mamidi Tandra. अब ये क्या है, Chitti Babu and Chinna Babu live in Atreyapuram town in Andhra Pradesh. तो वहाँ पर रहते हैं आत्रेयपुरम, अ, में, आंध्र प्रदेश में जो है। The brother spend the summer holidays playing in the mango garden. तो पूरा टाइम जो है मैंगो गार्डन में, अ, समर का अपना जितना भी हॉलीडे का टाइम होता है सब वहाँ पर वो, अ, बिताते हैं, स्पेंड करते हैं। When the trees are full of fruits, और उस टाइम पर क्या होता है, पूरे ट्रीज में फ्रूट्स लगे होते हैं। They also like to eat unripe mangoes with salt and chilli powder. उन्हें जो है बिना पके हुए, यानी कि अभी कच्चे जो आम है वो अच्छे लगते हैं, किसके साथ खाते हैं वो उसको salt and chilli powder mix करके उनके ऊपर लगा के एंड खाते हैं। At home their mother cooks unripe mangoes in different ways. और घर पे उनकी मम्मी भी जो है वो जो कच्चे मैंगोज हैं उनसे डिफरेंट डिफरेंट, अ, स्टाइल की चीज़ें बनाती है। She also makes many kind of mango pickle. और वो जो है बहुत टाइप के जो है अचार भी बनाते हैं मैंगो से। And the pickles last through the year until the next mango season. और वो कब तक चलते हैं, अगले सीजन तक, जब दोबारा मैंगो ना आ जाए। One evening while having food Chinnababu asked, तो एक रात, सॉरी शाम के टाइम पे जब वो खाना खा रहे थे तो वो पूछते हैं, अम्मा we have so many mangoes, हमारे पास इतने मैंगोज हैं, मेक सम मामेडी तंत्रा। अब तंत्रा ये क्या है, मामेडी तंत्रा क्या है, आम पापड़ जैसे हम बोलते हैं, फ्रॉम देम कि हम, हाँ, ये जो मैंगोज हैं इनसे आम पापड़ आप बनाओ। Their father said making Mamidi Tandra needs four weeks of hard work, लेकिन इसमें तो बहुत टाइम लगेगा, फोर वीक्स बहुत मेहनत करनी पड़ेगी। If you both promise to help us every day for the next four weeks, अगर तुम दोनों प्रॉमिस करते हो कि हमारी हेल्प करोगे, then we can together make the Mamidi Tandra, तो हम जो है ये बनाएंगे। Both the brother quickly agreed to help.
सो, दोनों भाई जो है एकदम से एग्री कर देते हैं हाँ कि हम बनाएँगे आपकी हेल्प करेंगे। The next day both the children went to the market with their father तो वो मार्केट में जाते हैं अपने पापा के साथ। They bought a mat woven from the leaves of a palm tree तो अब एक मैट लेकर आते जो किससे बना होता है? पाम ट्री के लीव से बना होता है। पोल्स ऑफ़ कैशुरीना ट्रीज और कैशुरीना ट्रीज के जो पोल्स हैं वो string made of coconut husk और कोकोनट से जो हस्क मीन्स उसका जो बाहर का पार्ट होता है उससे जो स्ट्रिंग बने होते हैं वो लेकर आते हैं। सम जैगरी एंड शुगर और गुड़ और शुगर लेकर आते हैं। Amma found a sunny place in the backyard और अम्मा जो है एक सनी प्लेस यानी कि जहाँ पर धूप आती है ऐसी प्लेस उन्होंने बैकयार्ड में पीछे की तरफ़ फाइंड आउट की। Both the brother made a high platform by using poles और दोनों भाइयों ने क्या किया, देखो इस तरह से हाई प्लेटफॉर्म यानी कि थोड़ा सा ऊँचा प्लेटफॉर्म उन्होंने बनाया, वो जो पोल्स लेकर आए थे उनसे। They spread out and tied the mat on the platform और उसके बाद उस प्लेटफॉर्म पर उन्होंने जो मैट लेकर आए थे उसको टाई कर दिया, बाँध दिया। The next day Appa chose the most ripe mangoes उसके बाद अप्पा ने क्या किया, जो सबसे ज़्यादा पके हुए एम्बो सॉरी mangoes थे, आम थे, उनको चूज़ किया। They took out the mango pulp into a large pot उसके बाद जो mangoes थे उनका पल्प निकाला और एक बड़े से पोट में डाल दिया। Then they strain the pulp through a fine muslin cloth अब जैसे एक तरह से मतलब सूती कपड़ा जिसे हम बोलते हैं कॉटन क्लोथ होता है, या इसी तरह का एक पतला सा कपड़ा जिसके अंदर से उन्होंने सारे पल्प को क्या किया, एक तरह से छाना है। टू रिमूव the fibre क्या करने के लिए? ताकि उनसे फाइबर निकल जाए फ्रॉम the pulp pulp अलग हो जाए, उसका जूस जो है एक तरह से वो अलग आ जाए, और जो फाइबर था वो बिल्कुल अलग हो जाए। Then Chitti Babu crush the गुड़ उन उसके बाद चिटी बाबू जो था उसने गुड़ को क्रश किया, यानी कि छोटा छोटा तोड़ दिया जैगरी को till there were no lumps और कितना छोटा छोटा जब तक कि उसमें बिल्कुल भी लम्स गांठें नहीं होनी चाहिए। They added the jaggery and sugar in equal amount और गुड़ और शुगर को इक्वल अमाउंट में डाला। और किसमें डाला? टू the pulp जो पल्प था उसमें। Now Chinabu mix the jaggery and sugar well with the big spoon और चिनाबू ने, बाबू ने क्या किया? उसको अच्छे से आ, मतलब बड़े स्पून से अच्छे से मिक्स कर दिया। Amma then spread this pulp into a thin layer over the mat अब जो मैट लगाया था उसके ऊपर इस तरह से एक थिन लेयर लगा के उसको उन्होंने जो है मैट के ऊपर रख दिया। The thin layer was left to dry in the sun और उसके बाद उसे छोड़ दिया जब तक कि वो ड्राई ना हो जाए। In the evening they cover the mat with the clean sari to avoid any dust और शाम के टाइम पर उसके ऊपर एक साड़ी रखी बिल्कुल साफ ताकि उसके ऊपर डस्ट ना आए। The next day they again tooks out some mango pulp दोबारा से सेम चीज़ की they added jaggery and sugar into the pulp sugar और जैगरी को ऐड किया then they spread the pulp over the previous day layer अब जो लेयर कल बनाई थी उसी के ऊपर एक और लेयर उन्होंने बना दी।
This work was given to both the brother अब ये काम किसका था? दोनों भाइयों का था। Both of them together spread many layer over it for the next four weeks they hope that it would not rain अब ये काम जो दोनों भाइयों को दिया गया था और वो दोनों जो है हर रोज़ नेक्स्ट फोर वीक तक हर रोज़ उसके ऊपर एक एक लेयर लगाते रहे और बस ये होप कर रहे थे कि ये जो है यहाँ पर जो है अभी बारिश ना हो जाए। So for four weeks they added layer after layer until the jelly grew four centimetre thick and look like a golden cake. उन्होंने फोर वीक्स तक लगातार लेयर के ऊपर लेयर लगाई जब तक कि जेली जो है फोर सेंटीमीटर ग्रू यानी कि बड़ी नहीं हो गई and look like a golden cake और किसकी तरह दिखी? गोल्डन केक की तरह। After some days Amma said कुछ दिन बाद अम्मा बोलती है the Mamidi Tandra is ready so Mamidi tundra tendra जो है वो रेडी हो गया है। We can take it out and cut it into pieces tomorrow कल हम इसको जो निकाल लेंगे और पीसेस में कट कर देंगे। The next day the mat has brought down from the platform और अगले दिन जो मैट ऊपर लगाया था उसको नीचे उतारा गया। Mamidi Tandra was cut into smaller pieces उसको जो छोटे छोटे टुकड़े किए गए। And the brother tasted it और जो दोनों भाइयों ने उसे टेस्ट किया it was tasty और वो क्या था, बहुत टेस्टी था। China Babu said wow how tasty after all we have also helped in making it कि कितना टेस्टी है और होगा भी क्यों नहीं, क्योंकि हमने जो इसको बनाने में हेल्प की है तो टेस्टी तो इसे होना ही पड़ेगा। सो नेक्स्ट है राइट क्वेश्चन आंसर्स हैं आपके। Why was sugar and jaggery mixed into the mango pulp and dried in the sun उन्होंने जो है क्यों डाला था उसके अंदर मैंगो पल्प के अंदर, क्योंकि उन्हें जो है मामेडी तंद्रा जो है बनाना था उसके लिए। और मोस्टली क्या होता है उसमें जो है अनराइप मैंगोज़ लेते हैं, थोड़ा सा खट्टा मीठा स्वाद हो जाता है, उस वजह से उन्होंने ऐड किया। And why did Appa first choose the mango most ripe mangoes so सबसे पहले जो उन्होंने मोस्ट राइप यानी कि सबसे ज़्यादा पके हुए मैंगोज़ क्यों लिए थे? सो, उन्होंने क्यों लिए थे? Because जो राइप मैंगो है उनके अंदर ज़्यादा जूस होता है और लेस फाइबर होता है। How did the brother make the Mamidi Tandra तो अभी जो हमने किया था उसका स्टेप बाय स्टेप हमें यहाँ पर लिखना है कि फ़र्स्ट जो है वो आइटम्स लेकर आए थे मार्केट से, मैट लेकर आए, रोड लेकर आए थे, स्ट्रिंग लेकर आए, शुगर, जैगरी, वो सब चीज़ें लेकर आए थे। Then उन्होंने मैट को एक हाई प्लेटफॉर्म पर सेट किया। Then mango को पल्प और फाइबर को अलग अलग किया। Then उसके अंदर शुगर एंड जैगरी को ऐड किया। एंड हर दिन जो है फोर वीक्स तक मैट के ऊपर एक एक लेयर उसकी लगाते रहे। What things are made in your house next question है कि आपके घर में कौन कौन सी चीज़ें बनती हैं from ripe and unripe mangoes तो कौन कौन सी चीज़ें बनती हैं? देखो अब क्या क्या हो सकता है, जैसे मामेड़ी तंद्रा हो गया, मिल्क शेक हो गया, और अनराइप मैंगो से मोस्टली क्या होता है, पिकल और चटनी वगैरह बनाए जाते हैं।
Now make a list of all the different type of pickle that you know about. अब अलग अलग टाइप के जो पिकल्स होते हैं उनके बारे में बताना है, जैसे मैंगो हो गया, लेमन, मिक्स्ड वेजिटेबल और लेमन का जैसे स्वीट लेमन भी आता है, तो अलग अलग टाइप की जितने भी पिकल्स आप बता सकते हैं। Now find out and discuss, is there any kind of pickle made in your house, what kind of pickle is it, who makes it and from whom did they learn to make the pickle. अब आपके घर में कौन बनाता है और कौन सा बनाते हैं और उन्होंने किससे सीखा था, ये सब आपको बताना है। नेक्स्ट है what all things are needed to make any type of pickle. अब पिकल बनाने के लिए जो है कौन कौन सी चीज़ें आपको चाहिए होती हैं। देखो मोस्टली क्या होता है उसके अंदर जैसे शुगर चाहिए होती है, नमक चाहिए होता है, ऑयल वगैरह, और जिस चीज़ का पिकल बना रहे हैं वो भी चाहिए, तो उसके अकॉर्डिंग जो जो चीज़ें चाहिए वो हमें यहाँ पर लिखना है, देन उसकी रेसिपी लिखनी है। तो ये सारे क्वेश्चन जो है हम कल करेंगे, इनका डिटेल में किस तरह से आप इनको बुक में लिख सकते हैं। अब ये है कि इन चीज़ों को आप कैसे बनाएंगे। एंड नेक्स्ट है it is a two day journey by the train from Pune to Kolkata. If you were to go on this trip what food item would you carry with you. तो आप जो है किस तरह की चीज़ें अपने साथ लेकर जाएंगे, तो ड्राई फ्रूट्स लेकर जा सकते हैं, स्नैक स्नैक आइटम, बिस्किट वगैरह, तो वो सब लेके जा सकते हैं। और वो क्यों? बिकॉज ताकि वो जो है जल्दी ख़राब नहीं होंगे। जो भी पैक्ड आइटम होते हैं वो जल्दी ख़राब नहीं होते हैं, और दो दिन की जर्नी है तो उसके लिए हमें उतना चाहिएगा। नेक्स्ट है glass jar and bottles are dried well in the sun before filling them with pickles. अब जब भी हम बोतल या जार में अगर पिकल डालते हैं तो उसको अच्छे से धूप में सुखाते हैं। अब ये क्यों किया जाता है? क्योंकि अगर जो भी जार है या बोतल है अगर वो सूखा हुआ नहीं होगा, अगर उसके अंदर थोड़ा सा भी मॉइस्चर रह जाता है तो पिकल जो है ख़राब हो जाएगा। तो इसीलिए क्या करते हैं, उनको अच्छे से सुखाया जाता है, जैसा कि आप ब्रेड वाले में एक्सपेरिमेंट में चेक कर सकते हैं कि वो ख़राब हो गया था। Now to eat mangoes round the year we make different food item like pickle, aam papad, chutney and chikki etcetera. List some of other food which with which we can make different thing. और कौन सी चीज़ें हैं जिनसे जो है हम अलग अलग चीज़ें बना सकते हैं। जैसे मिल्क है, मिल्क से पेड़ा बनता है, बनाना से बनाना चिप्स बनते हैं, और आंवला से जो है मुरब्बा बनता है। तो ये सब चीज़ें आप हम जो है यूज़ करते हैं बाकी चीज़ों को प्रिजर्व करने के लिए। सो, ये था आपका chapter number four mango round the year. इसके क्वेश्चन आंसर जैसे आपको बुक में लिखने हैं वो हम करेंगे कल। अगर इसमें कोई डाउट है तो आप कमेंट करके बता सकते हैं। That's all for today and please like, share and subscribe. Thank you.